सो हेलो दोस्तों, तो यार आज हम बात करने जा रहे हैं Guardians of the Galaxy volume three के लीक्ड teaser trailer के बारे में, जो कि लीक आज से सात दिन पहले ही हो गया था, लेकिन मैं इंतजार कर रहा था कि कभी कोई अच्छी क्वालिटी में आ जाए, लेकिन अभी तक नहीं आया। और जो भी आया है उसमें हमने न्यू गमोरा और एडम वारलॉक का लुक देखा, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग था। तो हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले स्पॉइलर वार्निंग, अगर आपको स्पॉइलर से डर लगता है तो वीडियो अभी क्विट कर दो, और नहीं लगता है तो चलो मेरे साथ वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं गमोरा के बारे में कि ये जो मैं लीक्ड ट्रेलर में गमोरा दिखी है, ये कौन सी वाली गमोरा होगी। तो मेन टाइमलाइन वाली गमोरा को तो छोड़ो, वो तो आ ही नहीं सकती क्योंकि वो मर चुकी है। और रही बात एंड गेम वाली गमोरा की, तो वो भी ये नहीं हो सकती है क्योंकि वो वाली गमोरा पास्ट से आई थी थेनोस के साथ, और फिर आयरन मैन ने स्नैप किया था और थेनोस और थेनोस की आर्मी सब गायब हो गए थे। और अगर ऐसा नहीं भी हुआ होगा तो मुझे तो नहीं लगता कि मार्वल वाला इस मूवी में भी टाइम ट्रेवल दिखाएंगे, क्योंकि अब एमसीयू में मल्टीवर्स खुल चुका है। वैसे मल्टीवर्स तो फेज फोर से ही खुल गया था, लेकिन फेज फोर में उसे इतना अच्छे से एक्सप्लोर नहीं किया गया। तो मुझे लगता है कि मार्वल फेज फोर में मल्टीवर्स एक्सप्लोर करेगा पूरी तरीके से, क्योंकि मार्वल ने फेज फोर, फेज फाइव और फेज सिक्स को मिलाकर एक नाम दिया है, द मल्टीवर्स सागा। हाँ, तो ये वाली गमोरा किसी और यूनिवर्स से ही होगी जो कि हमने लीक्ड ट्रेलर में देखी है, क्योंकि ये वाली गमोरा इस ट्रेलर में गार्डियंस के किसी भी मेंबर को नहीं पहचान रही है। और अगर इसकी जगह एंड गेम वाली होती तो वो तो इन सबसे मिल ही चुकी है एंड गेम में। तो हाँ, ऐसा हो सकता है कि ये गमोरा किसी और यूनिवर्स से हो। और इस ट्रेलर में हमने रॉकेट के भी कुछ पास्ट के सीन देखे, मतलब उसके कुछ बचपन के सीन, जिस सीन में वो छोटा सा है, जिसे देखकर लग रहा है कि इस मूवी में हमें रॉकेट की ओरिजिन भी बताई जाएगी। और हाँ, एक ऐसा भी लीक आया कि इस मूवी में ड्रेक मर जाएगा, और ये वाला लीक जो है वो काफी हद तक सही होगा, इसके सबसे ज्यादा चांस हो गए सही होने के, क्योंकि Guardians of the Galaxy one में ग्रूट मरा था और Guardians of the Galaxy one का लोगो ग्रूट के ही जैसा था, और Guardians of the Galaxy two में योंडू मरा था और उस मूवी का टाइटल भी कुछ योंडो के ही कलर का था। तो हाँ, Guardians of the Galaxy volume three के टाइटल को देखकर ऐसा लगता है कि इस मूवी में ड्रैक्स नहीं होगा। और ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि ये मूवी काफी ज्यादा इमोशनल होगी और इस मूवी में सब अलग अलग चले जाएंगे, मतलब कि गार्डियंस की पूरी टीम बिखर जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही, और अगर और लीक आते तो मैं आपको बता ही दूंगा।